हलो एपरिवन स्वागतिया आपका क्राफ्ट फर मॉडल के इस फ्रेश वीडियो में और आज की इस वीडियो में हम बोया का जो कॉलर माइक होता है उसकी अन्बोक्सिंग करेंगे क्योंकि जो यूट्यूब के जो बहुत अच्छा मैं कहूंगा क्योंकि जो यूट्यूब के जो बहुती फेमस एक क्रियेटर है टेकनिकल गुरुजी नाम सुनाओगा उनका नाम है गौरा चौधरी वह भी यही माइक्रोफोन यूज करते हैं तो आपना अपना सेटप जमान में या फिर अगर आपको रिक्वार्मेंट है किसी ऐसे एकॉनमिकल और एफोडेबल कॉलर माइक की तो यह काफी अच्छा माइक साबित हो सकता है तो वाई यह जादा देर ना करते हुए इसकी अन्बॉक्सिंग शिरू करते हैं वैसे जो और दूसरी जो आउनलाइन शॉपिंग वेबसाइट है उन पर जो इसकी कॉस्ट है वह लगभख सोलासो सो चौदासों रुपे की बीच मेरी करती है लेकिन एमाजान पर जो ओफर चल रहा था उसमें यह जो हमें मिला है यह लगभख एक हजार रुपे मतलब एक है और दस रुपे का मिला है और देखा जाया तो और इसमें इंक्लूड़िट शीपिंट चार्जिस भी था तो मतलब हमने ऐसा कोई एडिशनल शीपिंट चार्जिस नहीं लिया है तो इसकी खाजबात यह है कि इसमें एक छोट असल लगता है और बाकी चीज़े हम आपको दिखाएंगे इसमें तो यह बोया का जो है यह हमने इसको धरक देते हैं तो सबसे पहले हमारे पास में की युनिवर्सल जो इसकी गाइड है वह है कैसे यूज कर सकते हैं इस कॉलर मा तो इसको बाद में पढ़ सकते हैं तो अच्छा मुझे महसूस हो रहा है उसके बाद में अब देखें तो तो ये से का पाउच हो गया क्वें बहुत बदीया पाउच है इसको गया रखते हैं और इसके साथ में यह об士लमिल और इसके साथ में हुआ आखने के साथ में एक नोटिस पैड भी मिला हुआ है कि जब आप कैमरे के लिए यूज़ करें तो इसको ऊपर की तरफ रखें और जब स्मार्ट फॉन के लिए यूज़ करते हैं तो इसको नीचे की तरफ रखें यह इसके लिए नोटिस मतलि टॉचर था इसके बाद में आवाप आइए इसको दिखाते हम आपर यह हैं मैक और इस माइक के लावा यहा पर बोया का कर यहाओ तरी के से खोल सकते हैं और खोलने के बाद में यहां पर ड़का लगा सकते हैं तो यह पलस जो है उस तरौ जाता है इस को आप इस तरीगी से लगा सकते हैं यह हमने लगा लिया है अब इसके बाद में यूजरली स्मार्टवान उसार्पारर होोगे तो यह औ página च्माप्स और रखने यसा वाद होगा ना अगर आप अपने चोटे से स्टूडियो में शूटिंग कर रहे हैं तो और सबसची बात यह है कि इसमें आपको 3.5 mm की ही जैक मिलती है जो कि बहुत बढ़िया ऑप्शन है यूजरी हमें जो आहुजा या अगर दूसरी इंडियन कंपनी का अगर आपन लेते हैं तो उसमें ह अप्शन नहीं मिलता है और उसके लिए हमें एक जो 8 mm का जो जैक है वो हमें यूज करना पड़ेगा अच्छी बात है कि आप इसका यूज बड़े जो एम्प्लिफायर वगरा है उसमें भी कर सकते हैं तो यह भी इसमें एक आप्शनल चीज आई है इसके अलावा इसमें क इसके एक क्लिप आई है इस क्लिप को यूज हम विच्वली यहां पर करेंगे यहीं पर यहां पर लगा लिया है तो इस तरही कि से यह जो बोया का जो कॉलर माइक था यूज किया है अब आई इसको एक बात चेक भी कर लेते हैं जैसा कि अभी अभी जो रिकार्डिंग हो करेंगे यह मेरे सोनी अलफा 58 के जो इन बिल्ट माइक उससे हो रही है अभी हम इसको लगाते हैं और चेक करते हैं कि कैसी वाइस क्वालिटी में डिफरेंस आता है तो वैस यह जो आवास सुन रहा है यह मेरा यह जो मेरी आवास है यह बोया के कॉलर माइक से आ रही है तो आप डिफरेंस देख सकते हैं के जो कंपनी फिडिट इन बिल्ट माइक होता है उसमें और अगर आप कॉलर माइक का यूज करते हैं तो उसमें वाइस का कितना डिफरेंस होता है यह होप कि यह जो आवास है वो पहले से जादा बैटर होगी आए यह वीडियो आपके लिए प्रवंचे चानल, क्लिक शोर निंक इन्जय वाचिंग एणिवा इडियो और प्रेश में नार्च के आल्य दिद्टान्य तो प्रेश निद्टी आंड पला कस साने प्रेश दिद्टानी और करो से लिक आतुंग डिदाना और किन दॉब्ड़श।